अगर आप भी टीवी देखते हुए कुछ ऐसा भी करते हैं तो ये रिपोर्ट आपके लिए हाथ में मुबाइल और टीवी पर टिकी नजरें अपनी साधत को जितनी जल्दी हो सके आप बदलने नहीं तो दिमाग काम करना बंद कर सकता है कॉपन हैगन उनिवर्स्टी में विशेशक्यों ने लोगों को सला दी है कि वो एक साथ दो इलेक्ट्रोनिक उपकरणों का इस्तेमाल ना करें खास कर टीवी देखते समय स्मार्टफोन इस्तेमाल करने से बचें कॉपन हैगन उनिवर्स्टी की टीम ने 80 लोगों पर ये प्रियोग किया है शोद करताओं के मताबिक एक साथ दो इलेक्ट्रोनिक उपकरणों का इस्तेमाल करने से आखों पर दो स्क्रीन की चमक एक साथ पढ़ती है दो स्क्रीन की चमक दिमाग के लिए खतरनाक होती है इस चमक से मस्तिक्ष डोपमाइन हार्मोन रिलीस करने लगता है जिससे दिमाग के सुन होने का खतरा होता है इनसान का आई-क्यू कम हो जाता है और मेमोरी गलत जगह पर जमा हो जाती है नतीजा बाद में कोई बात याद नहीं आती इसलिए बहतर है कि टीवी देखते समय आप टीवी प्लस मुबाइल जान लेवा स्मार्टफोन चलाने से बचे, लैप्टॉप पर काम ना करे, टैबलेट और टीवी साथ ना चलाए शोद करताओं के मताबिक एक साथ कई उपकरणों पर काम करने वाले लोगों को लगता है कि वो स्मार्ट है, पर हकीकत में एक साथ कई काम करने की ये आदत उनका IQ ही कम कर देती है रितेश्वर के साथ व्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया